नमस्कार मैं हूं विरेज सिंग्, हाइटी आई की टाक्सों में आपका स्वागत करता हूँ आज जो है तो देखे दिख्छान समारो जो हुआ कॉंसल विकास का हाइटी आई के स्टूडेंटों बार उसमें क्या मिला क्या नहीं मिला है ना क्या खोया क्या पाया तो मेरे को तो हर बड़ाहट दिखी बहुत जल्दी वाजी दिखी और हमको कुछ नहीं मिला आई जे पत्रकार 30 साल का अपना ITI के experience को मैंने जहांका ना था देखा तुम मेरो कुछ नया मिलेगा तो कुछ भी नहीं मिला बस वही एक गुर्गान गाते रहे अपने पोर्टल को ले करके कि जो NSDC ने बनाया हमने बहुत अच्छा किया एक AI कोर्स लांच कर दिये उसके बा पर हमको इगो भी थोड़ा सा ऐसे लगा कि जब मूर्ती जी उनका संबान करने जा रहे थे तो उन्होंने साल नहीं ओड़ा हाथ में ले लिया है और इसमें ती चिन्नली आपके डिपार्टमेंट के ही है मूर्ती जी कोई छुआ छूत बाले नहीं है कि बाकियों को आप द दिया और मैंने ध्यान दिया बड़े बारीकी से ध्यान दिया और यह थोड़ा समीरे को खटका कि आप के एक जांसिल के डारेक्टर के साथ में यह कुछ ऐसा हुआ इसा नहीं होना चाहिए था सम्माल लेन बाकिया पूरे टाइम पे मैंने डीजी मेडम को मंत्री जी कुछ चापलूसी करते हुए हमने जादा देखा और चापलूसी कर रही थी जैसे कुछ छिपा रहे हैं हो डीजीटी वाले है न और मैं क्या बोलू मैं तुबह बोल देता हूँ है न छिपा रहे थे अपनी नाकामी कि कई कोई कुछ बोल न दे तो सेलेक्टिव लड़के भी थे और मार्केटिंग अच्छी हुई मार्केटिंग में मतलम आने कहना चाहिए कि गुवर्मेन्ट इटी आई की अच्छी खासी मार्केटिंग हुए प्रावेट इटी आई का तो नाम भी नहीं आया कि वहाँ के लड़के मने मैरिट आये हैं उनको संम्मान मिला है कुर्ता-ु इंग्लिस को अगर आप ज़्यादा हो रहता कि हिंदी में भी बोरती तो हिंदी भासा के लिए भी बहुत सारे लोग था और देश में एक आपने हिंदुस्तान में जो है हिंदी भासा सब को समझ में आ जाती है।Geniveness पता नहीं कितनी लोगों को समझ में आया होगा, कितना नहीं आया होगा, अब ये न कोई कह दे कि ये हिंदी भासा प्रदेश का है, तो इस पर मुद्दा उठा रहा है, मुद्दा हाँ, फिर हाँ उठे गाई, कि भाई ये अब दसमी पास और अठमी पास लड़कें हैं, इनको क्या ही समझ मे आया होगा, भगवानी जाने, कि इंग्लिस में रटा रटा आया हुआ, प्रोफेशनल इंग्लिस की तरह पढ़कर के पन्ना पल्टा दिये, और इसको दिक्षांग समारो कहते हैं, और इसी को मैंने सोचा कि ये तो तुल्तिवारी जी कुछ बोलेंगे, वो भी अपने कारे काल किये और इनकी सभी की बढ़ाई करते रहे, तो क्या ये सब चीजे धरातर पर सही हुई थी, एक चीज मेरे को बहुत अखरा, कि जो लेप्टोबर बाले लड़के थे, अगर आप जैसे 17 सितंबर किये रहते हैं, विसकर्मा जैनती पर किये होगा, जब आपने एक महीने से उपर लेट किया, करीबन 15 तारी को रिजल्ट आ गया था, तो 15 दिन ये और आज 26 तारी किये, आपने एक डेड़ महीने पूरा जो टाइम लिया, ये कारिकम करने के लिए, तो फिर उन लड़कों का क्या, जो लड़के, लेप्टोबर बाले लड़के हैं, जो किसी कारण से एक जाम नहीं दे पाएके, तो उनके साथ आपने कितना नयाय किया है, कितना नयाय नहीं किया है, ये थोड़ा सा देख करके मेरे को लगा कि लड़कों के मन में खटका होगा, कि हम भी तो इनी के साथ में थे, लेकिन हमारा दिक्चान समारों नहीं हुआ और ना होगा, और ना अभी टाइम आएगा, ऐसा टाइम आएगा मेरिट का, यह एक बहुत बड़ी वो थी, हम सोची कि कुछ ऐसी चीजें बोली जाएंगी, लड़कों को बारे में बोले जाएगे, नए टेकलोजी और नए एक नियम के बारे में बोला जाएगा, एक्जाम के बारे में बो बोला जाएगा, कुछ अफिलेशन के बारे में बोला जाएगा, हाला कि दिक्षान समार हो है, तो उसका मतलब क्या होता है, डीजीटी को साल भर में एक बार मौका मिलता है, अच्छा खासा मौका मिलता है, तो मैंने सोचा कि यार भाई, कुछ तो नया पन करना चाहिए, प बहुत गरू गंबीर के थे, हाला कि हैं भी वो, लेकिन ऐसे लग रहे थे, कि नाखुस हैं, और बाकी जो बैठे हुए थे, तो सब के चेरे में हवाईयां उड़ रही थी, कि कहीं हमको लगता है, कि जो दिक्षान समारों में सर्टीफिकेट बांट रहे थे, तो कहीं कोई लड़कवा कुछ बोल ना दे, अच्छा वो कोई बियार यूपी का था नहीं, ऐसा प्राइवेट भाला नहीं, तो पक्के में कोई नों कुछ तो बोलीन देता, हला कि कभी डीजीटी ऐसे चीज़ों को लियाती ही नहीं, लेकिन हाँ ठीक है, इस पर मैं ज्यादा तो यही होगा कि लीपा पूती हुई है, और मंत्री जी थे, हमको लगा कि मंत्री जी भी कुछ कहेंगे, लेकिन ठीक है, युगा मंत्री है, पढ़े लिखे हैं, अभी पहले पहले बार बने हैं, तो ठीक है, उनको जो कहना था, वो कहें, हाँ एक लड़की थी, जो NSDC की वो थी, बैंडेवल, उसने कुछ ऐसी चीजें बताई कि मंत्री जी को भी रोना आ गया था, और सच बताऊं मेरे को भी रोना आ गया था, है नो, अब यह सब चीजें आपने देखा हैं, तो मैं नहीं दिखाऊंगा, चुकि इसलिए नहीं दिखाऊंगा कि दिखाना चाहिए कि नह पर जिकर ही नहीं, ना उनके यहां के लड़कों का जिकर है, एक चीज बता दूं कि यह पीडियाप और यूटूबर की पढ़ाई, जवर जस्ट फेल होई है, है न, इनके आप सोची कि सब कहते हैं, तो इनके लड़के कभी क्या मैरीड आये हैं, क्या टाप पे आये हैं, यह एक बड़ी सीख मिली है लड़कों को, कि आप सोच लीजिए, कि आप टापर नहीं है, है न, आप स्कील नहीं, आप देखिए कि सबसे ज़्यादा उडिशा वेस्ट बंगाल के लड़के जो है तो, गौर्मेंट आइटी आई के लड़के पढ़े लिखे और वहां एज पता लगाया, बिल्कुल वहां के अधिकारियों से मैंने पता लगाया, प्रापर स्कूलें चलती है, कालेज चलते हैं, सब कुछ चीजें होती है, है न, तो यह मिध्या है, और इस पर जितना जल्दी आईटी आई वाले अपने आप में लगाम लगा लें, स्टूडेंट अपने आप में लगा लें कि बहतर आईटी आई के लिए बहतर चीज जाएं, हमने सोचा कुछ जाब क्रियेट के लिए चीजें होंगी, कुछ नए कुर्स के लिए होंगे, कुछ नए नियम के लिए भी होंगी, कुछ गोंचनाएं होंगी, हो सकता है कि बाई, दो तीन वा रही थी हरा जलदी जल्दी कारेकों कि जलो ठीक है जूलन को कुछ मिला है जो भी कुछ वा है ठीक है पर मेरे हिसाब से मतों अगर नंबर कोई स्वमें कहेगा तो मैं इनको 62 देने के После में तो नहीं किसी भी हालत में है न दस भी नुम्बर में नहीं दे सकता हूं उसो में यह सिर्फ एक लीपाप होती है आपने जल्दी वाजी में किया है बहुत कुछ चुपाया है और लेप भर बाले लोड़कों के साथ में आपने नहीं किया अपर चलिए ठीक है अब भी आपके पास नहीं रहेगा चलिए यह दीवाली एक तारिक दो तारिक के बाद आप खाली हो जाएंगे यह सब चीज़ें कहने के बाद है ना कुछ कई लोग दीपावली में छुट्टियों पर चले जाएंगे तो अब प्रापर जो है तो काम होने लगेगा ठीक है चलिए आपके लिए इतना ही कलाएंगे तो फिर किसी नहीं मुद्धे पर बात करेंगे नमस्कार जैहिन जैभर